कहाँ से कपड़ा खरीदे, रॉ मटेरियल कहाँ से खरीदे और किस तरीके से कुर्ती बना तो हम लेते हैं लेकिन कहाँ कहाँ कैसे कैसे बेचें। और दूसरा है कि कुर्तियाँ खरीदे कहाँ से होलसेल में और आगे किस तरीके से बेचें, अपना लॉन्ग टर्म बिजनेस क्रिएट कर सकते हो। तो ये कुछ तरीके हैं जिनसे आप कुर्ती का बिजनेस घर बैठे भी कर सकते हो और इसे इसको लॉन्ग टर्म अपना एक ग्रो भी कर सकते हो। कुर्ती बिजनेस कैसे करें? बहुत सारी महिलाएं कुर्ती बना लेती है, बहुत अच्छे फैशनेबल डिजाइनर ड्रेसेस भी बना लेती है। घर में रहते हुए वो अपनी जो जो सिलाई की कला है या बुटीक भी करती है, तो कई तरीके की वो नई नई अलग अलग डिज़ाइन बना लेती है। लेकिन कुर्ती बिजनेस करे कैसे, घर में रहते हुए कपड़ों का काम बिजनेस करें कैसे, इस बारे में बहुत सारे मेरे पास सवाल आए हैं और रिसेंटली कंटिन्यूएशन में इतने सारे सवाल आए हैं कि ये वीडियो स्पेशली आप लोगों को डेडिकेटेड है जो लोग अपना कुर्ती का बिजनेस या कपड़े का बिजनेस या फिर जो आप बनाते हो, सिलाई करते हो, उससे आप बिजनेस करना चाहते हो। हेलो एवरीवन, मैं हूँ dimple anand और इस चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस चैनल में आपको इस तरीके की वीडियोस मिलेगी जो आपको अपने जीवन में बेहतर बनाने के लिए, बेहतर करने के लिए, एक happy healthy wealthy लाइफ जीने के लिए प्रेरित करेगी। चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो इसी तरीके की वीडियोस आपको मिलती रहेगी। तो हम हम ये सवाल लेते हैं कि किस तरीके से कुर्ती बिजनेस करें। देखिए, कुर्ती बिजनेस या कपड़े का बिजनेस अगर आप करना चाहते हैं तो दो बहुत ही अहम चीजें हैं जिनका आपको ध्यान रखना है। पहला है प्रोडक्ट, यानी कि जो सामान आप बेचना चाहते हैं, और दूसरा है कस्टमर्स, यानी कि सेलिंग। तो ये दोनों ही चीजों पर आपको बहुत ज्यादा ध्यान रखना होगा। जब हम प्रोडक्ट की बात करते हैं, यानी कि आप कुर्ती भी हो सकती है, साड़ियों का बिजनेस भी कुछ लोग करते हैं, या फिर कुर्ती अलग-अलग डिजाइन के टॉप, शर्ट्स, कुर्ती अलग-अलग स्टाइल की, या फिर रॉ मटेरियल, कपड़े का जो मटेरियल होता है, ड्रेस मटेरियल होता है, वो भी इसका एक पार्ट आपका हो सकता है। तो जो सवाल मेरे पास मेरे पास दो तीन कैटेगरी के सवाल आए थे। एक तो कि कहाँ से कपड़ा खरीदे, रॉ मटेरियल कहाँ से खरीदे और किस तरीके से कुर्ती बना तो हम लेते हैं लेकिन कहाँ कहाँ कैसे कैसे बेचें, और दूसरा है कि कुर्तियाँ खरीदे कहाँ से होलसेल में और आगे किस तरीके से बेचें। तो पहला सवाल जो है।
कि आप खुद कुर्तियाँ बनाना चाहते हो या फिर आपके पास टेलर मास्टर है जो कि 30, 40, 50 रुपए में आपके लिए कुर्तियाँ बना देता है जब आप होलसेल में बनाते हो या ज़्यादा थोक में बनाते हो, तो ऐसे के अंदर नंबर वन चीज़ कहाँ से कपड़ा खरीदे। तो देखिए, कपड़े के लिए अगर आप, आप जहाँ भी रहते हैं वहाँ पर हर जगह कोई ना कोई होलसेल की कपड़ा मार्केट ज़रूर होती है या फिर एक कतरन मार्केट जैसी भी होती है जहाँ पर आप अलग-अलग, कहने को कतरन मार्केट होती है लेकिन वहां पर थोक में भी कपड़ा मिल जाता है आपको, यानी लॉट का लॉट मिल जाता है। तो ऐसी जगह जाकर के आप कट पीसेस भी ले सकते हैं यदि छोटे लेवल पर शुरू कर रहे हैं, वरना होलसेल मार्केट में भी जाके थान के थान खरीद सकते हैं और तब जो भी कैटलॉग डिजाइन आप बनवाना चाहते हैं, ऑनलाइन भी क्या तरीके के डिज़ाइन की डिमांड है, आप वो डिज़ाइन चेक कर सकते हैं और उसी के हिसाब से डिज़ाइन अपने टेलर को बता सकते हैं। खुद अगर खुद बनाना चाहते हैं तो खुद बना सकते हैं और तब उस डिज़ाइन को मार्केट में इंट्रोड्यूस कर सकते हैं। तो इस तरीके से आपके पास अपना खुद का प्रोडक्ट बन जाएगा। अब खुद का प्रोडक्ट बनाने के साथ-साथ अगर आप लेबल भी अपने नाम का या अपने ही ब्रांड का बनवा लेते हैं तो ये बहुत ही आपको हेल्पफुल रहेगा और बहुत महंगे नहीं होते ये लेबल, मुश्किल से आपका हज़ार पंद्रह सौ का एक बार का खर्चा आएगा और काफ़ी सारे लेबल इसमें आपके बन जाएंगे, एक अच्छा खासा लॉट बन जाएगा जो कि आप अपने इनिशियल जो पहला लॉट है उसको आप लगा सकते हो और अपने नाम से ही एक अपना ब्रांड क्रिएट कर सकते हो। तो ये हुआ कि आपने खुद ने ही छोटे लेवल पर शुरू किया। अब ये आता है कि आप कुर्तियां बने बनाए खरीदना चाहते हो तो बने बनाए कुर्तियों के लिए भी कुछ लोग कहते हैं कि हम सूरत से, अभी रिसेंटली एक मेरे एक सब्सक्राइबर से बात हो रही थी, उन्होंने कहा कि मैं सूरत से बीस हजार का पैसा लगा करके और बीस हजार में मैं किसी के थ्रू ऑनलाइन अपना घर पे कुर्तियां मंगवा लूंगी और कुर्तियां मंगवा करके मैं उसको बेचूंगी और बाय चांस कुर्तियां नहीं बिकी तो सप्लायर ने ये भी बोला है, सेलर ने ये भी बोला है कि वो कुर्तियों को, डिजाइन को एक्सचेंज कर देगा, मतलब चेंज कर देगा अगर कुर्तियां नहीं बिकती उस केस में। तो इसके अंदर देखिए, यदि आपको भी कोई इस तरीके की बात बोल रहा है कि आप सूरत से या ऑनलाइन कुर्तियां मंगा लीजिए और उसके बाद आप उसको सेल कर कीजिए और कुर्तियां नहीं बिकी तो हम वापस ले लेंगे, तो इसमें दो तीन चीजें हैं जो आपको ध्यान रखनी बहुत जरूरी है। पहली बात कि पहली बार में भी कोई भी कोई भी दुकानदार जिसको लॉन्ग टर्म बिजनेस करना हो, इस तरीके के बिजनेस मॉडल पर नहीं चलता कि वो पहली बार से ही ऑनलाइन ही अपना सामान मंगवा लिया और उसके ऊपर निश्चिंत हो गया कि क्वालिटी क्या आएगी, कलर क्या आएगा, क्योंकि कपड़े के मामले में तो वैसे भी कलर और डिज़ाइन और फैब्रिक क्या होता है वो काफ़ी चीज़ें डिफर कर जाती है। जो सामने वाला बोल रहा है वही चीज़ आपको मिलेगी नहीं मिलेगी, इस बारे में भी कुछ ऑनलाइन के बारे में कई बार कोई कपड़े के मामले में फ़र्क हो जाता है। तो ऐसे में पहली ही बार ये एडवाइस है कि आप खुद जा करके जहाँ से इवन if आप ऑनलाइन भी खरीदना चाहते हैं तो खुद जा करके आप लॉट देखिए, आप सामान देखिए कि आपको सही सामान मिल रहा है कि नहीं मिल रहा, और उसके बाद ही लॉन्ग टर्म अपने बिजनेस की प्लानिंग करके चले कि किस तरीके से आपका सामान आएगा, कैसे आएगा, किस तरीके से आप सेल करेंगे। देखिए, सामान ले करके पैसा आपने दे दिया, किसी से सामान खरीदा आपने, अपने घर पे डंप कर लिया, एक कमरा आप, जैसे वो जो सब्सक्राइबर थी उनके भी दो बेडरूम का फ्लैट था, तो एक कमरे में आपने अपना सामान वो सजा करके रख लिया कि किसी दिन कस्टमर आएगा और आप उसको बेचोगे। लेकिन कस्टमर की आपको पहले से ही सेलिंग की प्लानिंग करनी होगी कि किस तरीके से आपको सेल करना है। बिना कस्टमर के सामान लेकर के आप कुर्तियां यदि अपने पास स्टोर करके रख लोगे तो उसका कोई फायदा नहीं होगा, क्योंकि कुर्तियों का या कपड़े का तो वैसे भी फैशन चेंज होता रहता है, सीजन के हिसाब से स्टॉक चेंज होता रहता है और कई बार कपड़ा रखे रखे भी छिद जाता है, यानी कि आप उसको खींचते हो, कुछ साल कपड़ा रखा रहता है, खींच खींचते हो तो वो कपड़ा छिद जाता है, खुल जाता है। तो ऐसे के अंदर जरूरी है कि पहले आप जब आपने सामान खरीदा उससे पहले क्वालिटी की आप पूरे अच्छे तरीके से जांच पड़ताल कर लो कि कपड़ा क्वालिटी सही है, आपको क्वालिटी सही मिल रही है। रिलायबल सोर्स से ही लो। रिलायबल सोर्स क्या मतलब कि अगर आप आपके एरिया के अंदर यदि कोई होलसेलर, जहां भी आप रहते हैं कोई होलसेलर की दुकान है, होलसेलर मार्केट है, जैसे मैं दिल्ली में रहती हूँ तो दिल्ली के अंदर चांदनी चौक की मार्केट, नई सड़क, चांदनी चौक, इस तरफ काफी बड़ी बड़ी मार्केट है जहाँ पर कृष्णा क्लोथ मार्केट है या फिर और भी कई सारी मार्केट है जहाँ से आप थोक में भी कपड़े खरीद सकते हो और उसको आगे बेच सकते हो। तो क्वालिटी के साथ साथ ये भी जानना आपके लिए जरूरी है कि क्या मार्केट में चल रहा है आपके एरिया में। अगर आपको लोकली बेचना है तो फिर लोकली किस तरीके की ड्रेसेस आपके यहाँ लोग पहनते हैं, कैसा कपड़ा चलता है, कैसे डिजाइन चलते हैं। तो क्वालिटी और डिजाइन ट्रेंड क्या चल रहे हैं, लोगों की प्रेफरेंस क्या है। अगर आप ऐसी जगह रहते हो जहां पर बिना दुपट्टे के, बिना चुन्नी के लोग सूट ही नहीं पहनते, या फिर सूट साढ़े पांच मीटर का पूरा सूट होना ही होना चाहिए, ऑल ओवर प्रिंट होना चाहिए या सिर्फ लोग कुर्ती के साथ जीन्स पहनना पसंद करते हैं। तो आपको इन सारी बातों को, किस तरीके के कस्टमर को आप सर्व करना चाहते हो, ये आपके लिए जानना बहुत ज़रूरी हो जाता है। तो ये हुई तो एक चीज, एक तरीके की बात, ठीक है। अच्छा, इसमें एक चीज़ और बता दूं कि जैसे आप इस मॉडल के अंदर की होलसेलर से कपड़ा आपने ले लिया या फिर कुर्तियां ले ली कि मैं उसको बेचूंगी, जो डिज़ाइन नहीं बिके तो वो होलसेलर उनको वापस कर लेगा। इसके अंदर एक बात तो ये समझिए कि अगर कोई होलसेलर आपको इस तरीके से कपड़ा या कुर्तियां दे रहा है और वही ड्रेस वो बाकी रिटेलर्स को भी दे रहा है और रिटेलर भी ऑनलाइन भी उसी रेट के ऊपर वो कुर्तियां अवेलेबल है, तो आपका प्रॉफिट मार्जिन कहाँ बचेगा। तो एक इस बात पर आप ध्यान कीजिए कि आपको किस रेट पर वो कुर्तियां मिल रही है और मार्केट में वो किस रेट पर अवेलेबल है। दूसरी बात ये आती है कि अगर वो बिजनेस आपने आज तक कभी बिजनेस नहीं किया, आप पहली बार बिजनेस करने जा रहे हो, आपका कोई सेल्स का प्लान नहीं है कि क्या सेल्स एंड मार्केटिंग का आपका प्लान रहेगा, ऐसे में आप ये सोच रहे हो कि कोई बात नहीं, वो कुर्तियां या वो ड्रेस हमारा जो सेलर है, होलसेलर है, वो वापस ले लेगा। तो ऐसे में सोचिए कि वो वापस नहीं लेगा, वो सिर्फ एक्सचेंज करेगा। तो एक्सचेंज में भी आपका जो स्टॉक है वो तो स्टॉक तो आपका वहीं पे वहीं क्या वहीं रहेगा। और ऑनलाइन में एक चीज और होती है कि जब आप इस तरीके से ऑर्डर करते हैं तो जो होलसेलर है आपको, दुकानदार आपको कुछ लिमिटेड जो उसके नहीं बिकने वाले डिजाइन है जनरली वही दिखाते हैं, वो जो लेटेस्ट ट्रेंड्स के डिजाइन है वो नहीं दिखा रहे होते। तो आप इस बात का भी पूरा पूरा आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि आप कहाँ से क्या खरीद रहे हैं। तो इसके अंदर नंबर वन, खुद बना रहे हैं कुर्ती तो फिर आप अपनी लोकल मार्केट से थान के थान कपड़ा खरीद के टेलर से कुर्तियां डिजाइन करा लीजिए या फिर सिलवा लीजिए, खुद डिजाइन कर लीजिए या खुद सिल लीजिए और तब आप लेबलिंग करके आप उसको मार्केट में सेल कीजिए। नंबर टू, अगर आप रेडीमेड कुर्तियां खरीद रहे हैं तो भी आपकी सूरत के अंदर भी यदि आप खुद जा रहे हैं तो तब वहां पर रिसर्च करके पूरा अपना जांच परख करके सही कपड़ा सही चीज खरीद रहे हैं तब तो ठीक है, लेकिन आप किसी तीसरे बंदे के ऊपर ही विश्वास कर रहे हो कि वही आपको सही चीज ला के देगा तो ऐसा हो नहीं पाता। इसलिए आप लोकल मार्केट में जांच परख परख के समझ के तब बेशक आप कम सामान खरीदो और कम सामान को खरीदे, एक दो डिजाइन से ही शुरू करके कुछ डिजाइन से शुरू करके आप तब उसको अब आगे सेल करना शुरू करो। अब दूसरा जो पार्ट है सेलिंग का वो बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि सेलिंग का मतलब है कस्टमर्स। जब आपके पास कस्टमर्स होंगे अपने सामान के तभी आप प्रॉफिट कमा पाएंगे और बिजनेस लॉन्ग रन में कर पाएंगे, पैसे कमा पाएंगे। तो कस्टमर्स कैसे मिलेंगे आपको, कैसे आप सेल कर सकते हैं और कहाँ कहाँ से सेल कर सकते हैं। तो यदि हम ट्रेडिशनल वे में देखें कि ट्रेडिशनली आपको कहाँ कहाँ से कैसे कैसे आप बेच सकते हो, तो एक चीज हो सकती है कि आप घर से ही सेलिंग कर सको। आप आसपास अपने जो पर्चे होते हैं वो बंटवा दो, अखबारों में डाल दो, बैनर लगवा दो, या फिर घर से ही इस तरीके से आप बेच सकते हो। दूसरा है कि आप कोई शॉप किराए पर ले लो या आसपास कोई शॉप है उससे टाई अप कर लो कि वहां पर सामान रखवा करके उससे प्रॉफिट मार्जिन में आपका प्रॉफिट मार्जिन तो कम हो जाएगा, लेकिन आप इस तरीके से भी किसी और की शॉप पर या फिर अपनी शॉप से भी सामान बेच सकते हो। तीसरा तरीका है कि आप अपने फ्रेंड्स के थ्रू उनको कुछ प्रॉफिट मार्जिन देके फ्रेंड्स के थ्रू, रेफरेंस से या रिलेटिव्स के थ्रू ऐसे भी सामान बेच सकते हो। फ्रेंड्स और फैमिली को सामान बेचने का आइडिया तो बहुत अच्छा लगता है, लेकिन प्रैक्टिकली यदि सोचे तो ये बहुत ही ज़्यादा प्रॉफिटेबल होता नहीं है। आपका प्रॉफिट मार्जिन कम हो जाता है और फ्रेंड और फैमिली जिनके ऊपर आपकी मतलब सोशल लाइफ होती है वो भी आपसे करनी काटने लग जाते हैं कि ये तो हमेशा अपने सेल की बात करती है। तो वो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग आइडिया मुझे नहीं लगता। तो एक तरीका ये हो सकता है कि आप कोई अपने आसपास जितने भी लोग हैं, सेल्समैन आप रख सकते हो या सेल्स वुमेन रख सकते हो कि जिनको आप कमीशन पर आप अपने प्रोडक्ट की सेल के लिए अपॉइंट कर सकते हो, यदि आप घर से काम करना चाहते हो और ज़्यादा भागा दौड़ी नहीं करना चाहते तो। तो ये एक लोकल तरीका हो सकता है जो कि ट्रेडिशनल वे में काम किया जाता है। दूसरा तरीका हो सकता है कि ऑनलाइन आप अपने सामान को बेच सकते हो। तो ऑनलाइन तरीके क्या हो सकते हैं? ऑनलाइन जैसे कुछ प्लेटफॉर्म्स हैं, वेबसाइट्स हैं, जैसे अमेज़न हो गया, मीशो हो गया, जस्ट डायल के थ्रू हो गया, इंडिया मार्ट हो गया, OLX के थ्रू हो गया, ऐसे कई कई छोटे मोटे छोटे बड़े कई सारे प्लेटफॉर्म्स हैं जहां पर आप बेच सकते हो ई कॉमर्स वेबसाइट्स के थ्रू। साथ ही साथ आप अपने भी सोशल ब्रांडिंग पेजेस बना सकते हो। सोशल पेजेस है, चाहे Facebook का है, Instagram का है, Youtube का है, या फिर लोकल डायरेक्टरी है गूगल की, इस या व्हाट्सएप का बिजनेस है, बिजनेस पेज है, आपका बिजनेस लिंक है। इस तरीके से भी आप कई तरीके से बना सकते हो अपना सोशल ब्रांडिंग खुद की, और उसके जरिए आप बेच सकते हो और अपना लॉन्ग टर्म बिजनेस क्रिएट कर सकते हो। तो ये कुछ तरीके हैं जिनसे आप कुर्ती का बिजनेस घर बैठे भी कर सकते हो और इसे इसको लॉन्ग टर्म अपना एक ग्रो भी कर सकते हो। इससे रिलेटेड अगर आपके मन में कोई सवाल आ रहा है तो नीचे कमेंट सेक्शन में लिख करके मुझे बताइएगा ज़रूर कि क्या किस तरीके से आप बिजनेस करना चाह रहे हो, ऑनलाइन करना चाह रहे हो, ऑफलाइन करना चाह रहे हो, ग्रो करने के क्या आपके प्लान है। अगर मेरी हेल्प लेना चाह रहे हो, मुझसे जानना चाहते हो कि किस तरीके से आप अपना स्टिचिंग बिजनेस या कुर्ती का बिजनेस सेटअप करो और ग्रो करो ऑनलाइन और या फिर ऑफलाइन, तो फिर नीचे लिंक दिया होगा, आप मुझे डायरेक्ट कांटेक्ट भी कर सकते हो। Thank you so much. Channel को सब्सक्राइब रखिएगा ताकि इसी तरीके की वीडियोस आपको मिलती रहे और वीडियो को उन औरतों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा जो अपनी ज़िंदगी को बेहतर बनाना चाहती है, ज़िंदगी में आगे बढ़ना चाहती है। टेक केयर, मिलते हैं अगले वीडियो में। God bless you.